नमस्कार, मैं Sumant, welcome to Prepp IAS। तारीख है आज 20 अगस्त। चलिए शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। दिन है शनिवार का, तो हम आज डिस्कस करेंगे एथिक्स के दो बेहतरीन क्वेश्चंस। अ, हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है कंसाइंस पे। क्वेश्चन नंबर 2 हमारा होगा एक केस स्टडी। ठीक है, प्रेप ने एक NCERT का जो कोर्स है वो लॉन्च किया है UPSC 2023, 24, 25 के लिए। मतलब आपका जो पूरा फाउंडेशन है वो ये बनाएगा, आपके जो सारे NCERTs हैं वो यहाँ पर कवर किए जाएंगे। टेस्ट होंगे, सेशन होंगे स्ट्रेटजी के, डाउट भी क्लियर किए जाएंगे, और इसमें मैं, जो मेंटरशिप है ना वो भी इसमें इंक्लूडेड है, मंथली मेंटरशिप। ठीक है, तो इसको देख लेना, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अच्छा, जो बच्चे हमारे नए हैं, जो ज्वाइन कर रहे हैं, लेक्चर देख रहे हैं, आपको आपका आंसर सबमिट करना होता है हमारे टेलीग्राम ग्रुप में, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। उस पर क्लिक करेंगे, लिंक आपको मिल जाएगा ग्रुप का। वहाँ पर आप अपने आंसर को सबमिट कीजिए, उसको बच्चे रिव्यू करते हैं, आप भी उनको रिव्यू कीजिए दूसरों के आंसर को, और फिर हम रात में डिस्कस करेंगे आपके आंसर्स को यहाँ पर इस सेशन में। ठीक है, आ, चलो शुरू करते हैं फिर। पहला हमारा सवाल है, it is said that everyone has a conscience. अगर कंसाइंस है तो आखिर लोग मोरल इमोरल एक्ट करते क्यों हैं, लोग अनइथिकल काम करते क्यों हैं? यहाँ पर आप करें क्या, इसका इसका आपका आंसर, इसका स्ट्रक्चर समझो। आप पहले इंट्रो में बताएंगे कि कंसाइंस होता क्या है, डिफाइन कंसाइंस। कंसाइंस मतलब होता है अंतरात्मा, आपकी जो इनर वॉइस होती है जो बताती है कि आप जो काम करने वाले हैं या कर रहे हैं वो सही है या गलत, वो इथिकल है अनइथिकल है, मोरल है या इमोरल। तो आपको पहले से पता होता है कि आप जो काम कर रहे हैं वो सही है या गलत। आज जब आपको पहले से पता है कि सही है या गलत, तब भी आप गलत काम क्यों करते हैं? What then explains immoral act by people. तो यहाँ पर आप बॉडी में बताएंगे, ठीक है ना, कि अच्छा देखो, कंसाइंस की आवाज़ जब दबा दी जाती है तब आप अनइथिकल काम करते हैं। तो आखिर क्या कारण है कि कंसाइंस की आवाज़ दब जाती है, क्या कारण है कि कंसाइंस होने के बाद भी आप गलत काम करते हैं? तो यहाँ पर रीजंस लिख देंगे। ठीक है, फिर देंगे आप एक कंक्लूजन में वे फॉरवर्ड, मतलब कि आप कैसे अपने कंसाइंस को मजबूत बना सकते हैं, how to strengthen your voice of conscience.
ठीक है ना, वॉइस ऑफ योर कंसाइंस, ठीक है। तो आपने ये बातें जो है वो लिख दी हैं। छोटा सा क्वेश्चन है वाला। एथिक्स का जो पेपर होता है इसका सेक्शन ए में टेन मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है वन फिफ्टी वर्ड्स का। वहाँ पर आपको ये आंसर ऐसा लिखना है छोटा सा। चलो तो पहले करें क्या, आपने डिफाइन कर दिया व्हाट इज़ कंसाइंस। कंसाइंस क्या होता है, हमारे माइंड का एक पार्ट होता है जो आपको बताता है कि आप जो कर रहे हैं वो मॉरली राइट है या रॉन्ग। ये आपका इनर माइंड होता है, ये आपका अंतरात्मा की आवाज़ होती है। करते क्या है कि लोग अनएथिकल काम करते हैं, अनएथिकल काम करते हैं, मॉरल काम करते हैं, क्योंकि वो अपने अंतरात्मा की आवाज़ को दबा देते हैं, उसको नेग्लेक्ट करते हैं। तो आखिर क्या कारण है कि वो इसको दबाते हैं, नेग्लेक्ट करते हैं? पहला कारण होता है lure of entitlement and status. मान लो कि आप एक सरकारी पद पर हैं, आपको घूस ऑफर किया गया, आपको पता है कि घूस लेना गैरकानूनी है, गलत भी है, अनएथिकल इमोरल है, तब भी आप घूस लेते हैं। क्यों? आपको लगता है कि अगर हम घूस लेंगे तो मेरा दर्जा बढ़ेगा, मेरे पास जो दौलत है वो आएगी। वरना क्या होता है, लोग ताने मारते हैं कि देखो सरकारी ऑफिसर है, इतना साल हो गया, घर तक नहीं बना पाया बढ़िया से। तो लोग अपना स्टेटस बढ़ाने के लिए, अपना जो समृद्धि है वो इम्प्रूव करने, बढ़ाने के लिए वो घूस लेते हैं, वो गलत काम करते हैं। वैसे ही रैशनलाइजेशन होता क्या है कि आपको जो काम करना होगा वो आप करेंगे, आप बस उस काम को करने के लिए एक जो जस्टिफिकेशन है, एक जो रैशनल है वो ढूंढ लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई व्यक्ति कहता है कि मुझे सिगरेट छोड़नी है, छोड़ता है क्या? डेली अपने आप को एक नया बहाना देता है, जस्टिफाई करता है कि आखिरी सिगरेट है, अब इसके बाद नहीं पियेंगे। या फिर किसी को शराब छोड़नी होती है तो वो वो भी इसके लिए जस्टिफाई देता है कि अरे हम तो काम करके आते हैं, थके हारे होते हैं तो थोड़ा सा पी लेते हैं, है कि नहीं? तो ये करते क्या है कि लोग गलत काम के, के लिए आर्गुमेंट देने लग जाते हैं, और ये जो आर्गुमेंट है ना, ये उनका जो अंदर का जो खोखलापन है उसको पॉलिश करता है, उसके कंसाइंस की आवाज़ को दबा देता है। जो दारू पी रहा है उसको पता है कि ये चीज़ गलत है, नहीं सही है, इससे हमारे फैमिली पर गलत प्रभाव पड़ता है, पैसा खर्चा होता है, गरीबी में हम जी रहे हैं, तब भी वो काम करते हैं वो। तीसरा कारण ये है कि कई बार वैल्यूज़ सोसाइटी की डेवलप नहीं होती उस लेवल तक। फॉर एग्जांपल, काफ़ी साल पहले तक सती प्रथा अनइथिकल नहीं माना जाता था। जब सती प्रथा अनइथिकल था ही नहीं, तो उस समय के जो प्रबुद्ध लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, उनकी अंतरात्मा को इसने कभी खटखटाया ही नहीं, कभी इसने कभी इसने झकझोरा ही नहीं। तो जब कोई एक्शन उस समय इमोरल हो ही ना, अनइथिकल हो ही ना, तो आप उस चीज़ को सही मान बैठते हैं गलती से और उस काम को करते हैं। बाद में पता चलता है कि हाँ वो काम पहले गलत था। ग्लोरीफाई किया था सोसाइटी के द्वारा कई सारे काम, जैसे कि दहेज को हमारे यहाँ ग्लोरीफाई करते हैं। दूल्हे को कितना दहेज मिला है? दो लाख। अरे कुछ कमी होगा लड़का में कि अरे बीस लाख दहेज मिला है, हाँ लेकवा हले कि बढ़िया, तब बढ़िया पोस्ट पे था, पैसा कमाता था, एकदम मिलेगा दहेज उसको। तो करते क्या है ना कि यहाँ पर गलत काम को हमारे यहाँ ग्लोरीफाई किया जाता है कई कई बार। तो इस कारण से भी अब, अब चूंकि आपका गलत काम भी ग्लोरीफाई हो रहा है, आप पे कोई लाछन नहीं लग रहा है, तो आप तो करेंगे ही करेंगे उसको। तो ये सब चीज़ें होती हैं। आगे क्या है, आप जस्टिफाई करते हैं, आपका दिमाग कई सारे रीज़न देने लग जाता है गलत काम करने के लिए। एक चीज़ और, आप अपना स्टेटस बढ़ाने, ये सब पॉइंट मैं पहले बता चुका हूँ, इन्हीं सब पॉइंट का आप थोड़ा सा और एग्जाम्पल दे करके चीज़ें एक्सप्लेन करेंगे। जो भी आप कारण दे रहे हैं ना, उन सब कारण के पीछे आप जो एग्जाम्पल है वो देंगे, क्योंकि एग्जामिनर आपके एग्जाम्पल को देखना चाहता है कि आप अपने आर्गुमेंट को कैसे जस्टिफाई कर रहे हैं एग्जाम्पल के थ्रू। एक चीज़ और है, आपका दर्जा कम हो जाएगा अगर आप घूस नहीं लेंगे तो। हो सकता है कि आप पब्लिक सर्वेंट हो, आपको घूस दिया जाए, आप नहीं ले रहे हो, मगर डिपार्टमेंट का का प्रेशर है कि अगर नहीं लेंगे तो आपको हम प्रेशर पोस्टिंग दे देंगे, चले जाइएगा आप नॉर्थ ईस्ट में चाहे कहीं और, वहाँ पर अपना ईमानदारी बरतते रहिएगा। तो कई बार लोग करते क्या है कि अपना पद बनाए रखने के लिए, अपना दर्जा बनाए रखने के लिए घूस लेने लग जाते हैं। कहते हैं कि आप मेरे पास चारा ही क्या है, ये यही जस्टिफिकेशन देना हो गया। आगे सेंस ऑफ पावर, कई सारे लोगों को लगता है कि वो इतने पावरफुल हैं कि अगर वो गलत काम करेंगे भी तो कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला, उस पर कोई एक्शन नहीं लिया जाएगा। समझ गए? तो यहाँ पर जो सेंस ऑफ पावर है ना, ये भी आपको कई बार मोटिवेट करता है अनएथिकल काम करने के लिए, आपके कंसाइंस की जो आवाज़ उसको दबा देता है। ठीक है, तो ये हो गया कारण कि आखिर क्या का, कि आखिर क्या कारण है कि हम कंसाइंस रहते हुए भी आ, गलत काम करते हैं। अब आती है बात कि यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको कैसे मजबूत बनाना है आपके कंसाइंस की आवाज़ को। आपको बचपन से ही इंटीग्रिटी सिखानी है बच्चे को। ठीक है, मतलब कि अगर आप ईमानदार हैं तो आप हर समय ईमानदार बने रहेंगे, कोई ना देख रहा हो तब भी आपका वैल्यू स्ट्रांग होगा, वो प्रेशर में टूट नहीं जाएगा, आप प्रेशर में वैल्यूज़ को, को, को इग्नोर नहीं कर देंगे। समझ गए बात यहाँ? तो ये सब चीज़ें हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर करेंगे क्या, आप पहले जो इंटीग्रिटी है वो आपने इंकलकेट की बच्चे में, एक जो बढ़िया इन्वायरमेंट है वो उनको देंगे, मतलब कि इथिकल इन्वायरमेंट। ये नहीं कि आप गलत काम को जस्टिफाई कर रहे हैं, इस तरह का माहौल आ, स्कूल का, टीचर का, सोसाइटी का, सबका रोल होता है आप में इथिक्स को इनकलकेट करने का। तो यहाँ पर जो better ethical environment in school, society, family, ये सब बातें आप यहाँ पर लिखेंगे। तो इन सब कारणों से आपका जो कंसाइंस है मजबूत होगा, आपकी आवाज़ को, आपके अंदर की आवाज़ को कोई दबा नहीं पाएगा, बाहरी कोई एक्सटर्नल फैक्टर चाहे अंदर का कोई फैक्टर दबा नहीं पाएगा। ठीक है, चलो तो ये बातें हो गई।
हाँ, तो आप लोग तो अभी आंसर सबमिट करेंगे रात में, ये मैं लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूँ सुबह दस बजे, शाम को पाँच बजे मेरी ट्रेन है, तो जब जब लेक्चर आप देख रहे होंगे तो मैं ट्रेन में होऊंगा, इसलिए क्लास नहीं ले पाऊँगा रात में लाइव वाला, ठीक है ना। तो आज की बात है, इसको कर लो, ठीक है ना। फिर मंडे को जब मिलेंगे ना तो हम लोग लाइव क्लास में लेंगे, वो मैं वो क्लास में गया सर ले, ले रहा होऊंगा, ठीक है। चलो, तो ये बातें हो गई। हाँ, क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। कह रहा है कि आप एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं जो एक ट्राइब के साथ रह रहे हैं। आपने देखा कि ट्राइब इन्फेंटिसाइड प्रैक्टिस करता है अपने रिलीजियस बिलीफ के आधार पर, उसको फॉलो करता है। अब हुआ क्या, पता क्या होता है इन्फेंटिसाइड, जो बच्चों की हत्या कर दी जाती है छोटे में ही। ठीक, तो यहाँ पर चीज़ें होती मतलब बच्चा जब इन्फेंट होता है ना, बच्चा पैदा हुआ, जैसे कि हमारे यहाँ क्या होता है, अब हमारे समाज में क्या होता है कि हमारे यहाँ जो गर्ल चाइल्ड है उसकी हत्या कर दी जाती है पैदा होते ही, या फिर पैदा होने के पहले ही करी जाती है, उसको हम कहते हैं फोर्टिसाइड। जो फ्यूटस होता है ना उसको मार देते हैं। तो ये सब चीज़ें होती हैं। तो कह क्या रहा है कि वो अपना धार्मिक बिलीफ को फॉलो कर रहा है, इन्फेंटिसाइड फॉलो कर रहा है, ठीक है। वो कह रहा है कि सेलेक्टिव है ये इन्फेंटिसाइड। आपने देखा, जैसे कि आप ट्राइब के साथ रह रहे थे, आपने देख लिया कि हाँ ऐसा कैसा काम हो रहा है। जो अगल बगल के लोग हैं ना, उन्होंने एक कंप्लेन फाइल कर दी है पुलिस में इसके खिलाफ कि हाँ यहाँ पर जो ट्राइब वो गलत काम करते हैं, वो इन्फेंटिसाइड फॉलो करते हैं, which is an illegal act, ठीक है। अब पुलिस ने आपको बुला लिया समनिंग के लिए, कह रहा है आपके पास क्या चॉइसेस हैं, आपने जो चॉइस लिया है उसका कुछ नेगेटिव कंसिक्वेंस होगा, कुछ पॉजिटिव इम्पैक्ट होगा, तो उनको उनकी कंसिक्वेंस के आधार पर उनको आपकी चॉइसेस को एनालाइज कीजिए, ठीक है। तो सिंपल सा ये बात ये है कि आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कैसे करेंगे। सबसे पहले करेंगे क्या, सबसे पहले बताएंगे कि what are the stakeholder involve in this, in this case. Stake holder कौन कौन से हैं, आप हैं एज एंथ्रोपोलॉजिस्ट, ट्राइब्स हैं जो ये प्रैक्टिस फॉलो कर रहे हैं, जो लोग हैं जिन्होंने ये फाइल किया है एफ आई आर, चौथा पुलिस है जो इन्वेस्टिगेशन कर रही है। चार लोग यहाँ पर स्टेक होल्डर हैं। अब आती है बात कि इथिकल इश्यूज क्या क्या हैं। सबसे पहला इथिकल इशू ये है कि ट्राइब जो काम कर रहा है वो उनके हिसाब से अनइथिकल नहीं है। इथिक्स का एक सोर्स रिलीजन भी है, रिलीजन भी हमको इथिक्स के बारे में बताता है। फॉर एग्जाम्पल, आप महाभारत पढ़ेंगे, गीता पढ़ेंगे, रामायण पढ़ेंगे तो आपको इथिक्स पता चलेगा। जो रामायण है वहाँ से दिखता है कि फैमिली के प्रति आपकी क्या वैल्यू है, जो मर्यादा पुरुषोत्तम है वो समाज के प्रति क्या वैल्यूज़ उसको प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है ना। तो वैसे ही जो धर्म है वो एक सोर्स है रिलीजन का। तो आप समझो, ट्राइब ने बाहर की दुनिया तो देखी नहीं है, उनका जो अपना प्रैक्टिस है, अपना जो रिचुअल है, वही उनके लिए एथिकल है। तो इसी कारण से वो जो इन्फेंटिसाइड है उसको फॉलो करते हैं, ठीक है। अब बात यह है कि ट्राइब जो कर रहा है वो उनके हिसाब से अनएथिकल नहीं है, मगर लॉ के हिसाब से तो वो गलत है ना। लॉ क्या बोलता है? इन्फेंटिसाइड इज इलीगल। तो एज एन एंथ्रोपोलॉजिस्ट आपको क्या करना चाहिए? क्या आपको ये इंसिडेंट रिपोर्ट करनी चाहिए या आपको ट्राइब का जो प्रैक्टिस है उसको बरकरार रहने देना चाहिए, उसको छोड़ देना चाहिए कि जाओ तुमको जो करना है करो, ये तुम्हारा अपना अंदरूनी मामला है, ऐसे ऐसे भी तुम समाज थोड़ा कट के रहते समाज से। तो यहाँ पर आप करें क्या, आप जो चॉइसेस हैं उसको पहले बता देंगे, ठीक है। आपके पास चॉइस पहला क्या है, turn the blind eye, ignore कीजिए जो आपने देखा, कह दो कि मैंने कुछ नहीं देखा, ठीक है। दूसरा, आप बोलो कि हाँ मैंने देखा, और आप आ, इसके लिए जो आई विटनेस है वो बन जाइए, ठीक है, आई विटनेस बन गए। अब दोनों एक्शन को आप एनालाइज करेंगे। अगर आपने इग्नोर कर दिया तो इसके नेगेटिव कंसिक्वेंस क्या होंगे, पॉजिटिव इम्पैक्ट क्या होंगे आपने बताएंगे। अगर आपने इग्नोर किया तो इसका पॉजिटिव क्या होगा, इसका नेगेटिव क्या होगा, ये बता दिया। अगर आप आई विटनेस बन जाते हैं तो इसका पॉजिटिव क्या होगा, इसका नेगेटिव क्या होगा, ये आपको पता है। आपको बस यही चीज़ लिखनी है टेबल बना करके, ठीक है। जैसे कि अगर आप इग्नोर करते हैं तो क्या होगा, rule of law will be compromised. देखो इसका मॉडल आंसर कुछ खास ऐसा मैंने लिखा नहीं है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जो स्ट्रक्चर है पहले उसको समझो ध्यान से, ठीक है ना, कि आपको किस तरह का आंसर आपको लिखना है। अगर आपने इग्नोर किया तो जो रूल ऑफ लॉ है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगा, जो प्रैक्टिस है इन्फेंटिसाइड की वो नहीं रुकेगी, जो ट्राइबल्स हैं वो और मोटिवेट होंगे कि हमारे खिलाफ पुलिस कंप्लेंट फाइल हुई थी मगर कुछ नहीं हुआ, अब कौन ही क्या हमारा बिगाड़ सकता है, ठीक है। तो तीन पॉइंट आपने इसके नेगेटिव में लिख दिया। पॉजिटिव क्या होगा, अगर आपने इग्नोर कर दिया तो जो ट्राइबल की जो प्रैक्टिसेस हैं वो चलती रहेंगी, those practices will be conserved, will be preserved. दूसरी बात, ये उनका इंटरनल मैटर है और वो भी उनके हिसाब से इथिकल है, उनकी जो ट्राइबल प्रैक्टिसेस है उनके हिसाब से वो इथिकल है, ठीक है। अब करें क्या, अगर आप आई विटनेस बन जाते हैं तो क्या समस्या होती है? आई विटनेस बनने के बाद आपको गवाही देनी पड़ेगी पुलिस में कि हाँ मैंने देखा था उन्होंने मारा है बच्चे को। इससे क्या होगा, ट्राइब्स की जो रिचुअल्स हैं, ट्राइब्स के जो कल्चर हैं वो डिसरप्ट होंगे, वो डिस्टर्ब्ड होंगे पुलिस के द्वारा, उस पर एक्सटर्नल एजेंट का इम्पैक्ट आएगा, एक तरह से इंट्रूजन कहलाएगा। हमारा जो समाज है उसका एथिक्स अलग है, ट्राइबल का एथिक्स अलग है, हम अपने समाज का एथिक्स ट्राइबल्स पे इम्पोज कर रहे होंगे, समझ के बात, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं।
हम्म, तो आपने इसके जो पॉजिटिव कंसिक्वेंस है, जो नेगेटिव कॉन्सिक्वेंस है वो लिखा है। अब करना क्या, सबसे अच्छा तरीका ये होगा कि आप जो बाकी दोस्तों के आंसर हैं वो देखिए कि किस तरह के पॉइंट उसने वहाँ पर मेंशन किए हैं। आपको मैंने स्ट्रक्चर बता दिया है, पहले स्टेक होल्डर लिख देंगे, इसके बाद इथिकल इश्यूज लिख देंगे, इसके बाद आप यहाँ पर दोनों आपके पास जो चॉइसेस हैं वो बता देंगे, उसके पॉजिटिव्स उसके नेगेटिव्स आप मेंशन कर देंगे और फिर आपका आंसर आपका कंक्लूड हो जाएगा। ठीक है, चलो तो ये हो गई बातें हमारी आज की। हम मिलेंगे अब मंडे को, ठीक है ना। चलिए फिर आ, ये हाँ सारा काम हो गया, ठीक है, मिलते हैं फिर। Thanks for watching, take care, जय हिंद।